Dear Students, चलिए हम लोग चलते हैं क्लास 10th के लिए Subject Mathematics को पढ़ना शुरू करते हैं जैसा कि आप जानते हैं हम लोग 10th क्लास में जो मैथ पढ़ रहे हैं वो ये NCRT बुक से Trigo Chapter है यानि Trigo बोले तो Trigonometry यानि कि Trichonmety Chapter को पढ़ रहे हैं NCRT के Exercise 8.4 के Questions को हम लोग देख पा रहे हैं 8.4 के Questions को Solve कर रहे हैं ठीक है चलिए दिखाते हैं 8.4 के Question है यह 5.6 है धोस्तों 5 का याद है न Question Number One हम लोग उने कर लिया था और तिख पा रहे होंगे 1,2,3,4,5 करते-करते-करते-करते 10 तक के Questions है इन सारी questions को आपको क्या करना है सिद करना है यहाँ पर लिखा हुआ ना निमलिखित सर्वशमिका है सर्वशमिका का मतलब होता है शमिकरन यानि कि बराबर के बाये तरफ LHS बराबर के धाये तरफ RHS को हम लोगों को बोल रहा है कि दोनों तरफ को बराबर दिखाओ शिद करो हम लोग उन्हें पहले questions को पढ़ा था सिद किया था बराबर दूसरे वाले नंबर को questions को देखते हैं कैसे हम लोग शिद करेंगे ठीक है क्या वही question दिखाते हैं तो question है cos A बटा 1 प्लस sin A plus 1 प्लस sin A बटा cos A is equal to लाना है दोस्तों हम लोगों को 2 sec A हम आपको बताये थे कि आप क्या करो LHS से चलो LHS का मतलब left hand side से अगर आप चलते हैं तो 1 प्लस sin A और cos A को आप LCM ले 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 जए तो 1 प्लस sin A into cos A का आपका LCM हो गया यह हो गया LCM 1 प्लस sin से 1 प्लस sin कटेगा तो सिर्फ यहां cos बचेगा और cos और cos का गुना cos square A हो जाएगा यहां plus है plus कर देंगे ठीक है उसके बाद cos जो है cos से कटेगा तो यहां क्या बचेगा 1 प्लस sin A और इस 1 प्लस sin A को इस 1 प्लस sin A के साथ गुना करेंगे तो 1 प्लस sin A का whole square बनेगा ठीक है अब आप यहां पर देख पा रहे होंगे हम लोगों को क्या बन रहे है यहां पर cos square A यहां पर बन रहोगा A प्लस B का whole square ठीक है यह 1 प्लस sin A का whole square ठीक है A प्लस B का whole square फार्मूला क्या होता है A square प्लस B square plus 2 A B तो यहां हो जाएगा 1 का square plus B का square यानि की sin square A ठीक है plus 2 A B तो 2 A के जगा पर 1 B के जगा पर sin A तो 2 into A into B यानि की sin A और बटा में क्या है दोस्तों आप देख पा रहे होंगे 1 plus sin A यह bracket में है और into में क्या cos A ठीक है आप देख लो यहां पर cos square 1 square का मतलब क्या वई 1 इस 1 square को हम यहां 1 लिख सकते है और plus cos square A है और plus sin square A है तो हम लोग ऐसे लिख सकते है क्या इसको sin square A plus cos square A लिख सकते हैं ने दोनों को साथ में इस 1 square को पहले लिख देया कोई लिख तो नहीं होना चाहिए और यहां पर sin square A sin square A cos square A cos square A ठीक है तो यहां पर हम लोग देख पा रहे हैं क्या बच रहे हैं प्लस two one sign A का मतलब क्या two sign A ठीक है यहां पर two को one से गुना करेंगे तो two और sign A का sign A और divided by one plus sign A और गुना में क्या cos A ठीक है अब आप देख लो तो sin square A और plus cos square A का वेलू कितना होता है वही आपको हम बताय हुए एक फार्मूला इसलिए हम बार बार बोल रहे हैं आप फार्मूला को न अच्छे से याद कर लो वही हम फार्मूला आपको दिये हुए है sin square theta plus में cos square theta रहेगा वही लिख देना आप one यहाँ पर sin square आपको तो मिला A cos square A तो हम आपको कई बार बोल चुके हैं कि sin square में रहे cos square में रहे यहाँ का जो angle है same होना चाहिए theta theta रहे फिर भी a a रहे फिर भी यहाँ इसके अलावा कुछ और रहे यानि कि same रहना चाहिए तो उसके जगा पर हम one रख सकते हैं तो यह तो one पहले से ही है फिर plus है यह दोनों के जगा पर दोस्तों हम क्या रख दियें one sin square plus cos square one plus two sin a बट्टा one plus sin a और bracket में into cos है अब देख लो भई आगे क्या करेंगे आपे तो one और one को तो add कर सकते हैं एक ही जाती का है तो उपर हो गया two plus two sin a थिक्ए बट्टा one plus sin a into cos है अब देख पार होगे उपर में हम लोगों को क्या है two plus two sin a है तो two two क्या कर सकते हैं common तो two को अगर common करेंगे तो मिलेगा क्या उपर one plus sin a और निचे क्या बनेगा तो one plus sin a into में cos है तो one plus sin a one plus sin a कट गया तो यहाँ पे बच क्या रहा है भई two into one by cos a तो देख लो एक फार्मूला हम लोग पढ़ेते हैं sec theta का one by cos theta तो one by cos theta का जगह पे उल्टा sec theta रख सकते हैं यहाँ पे हम लोगों को क्या मिल रहा है one by cos इसको लिख सकते हैं sec तो इसको लिख दिया two sec a ठेक है two sec a sec यह कहां से भई तो one by cos तो one by cos के जगह पे sec यह इस तरीके से हम लोगों को आ गया बराबर rhs proof तो इस तरीके से आप देख पा रहोंगे question number two को हम लोगों ने proof किया तीसरा question को चले रेखते हैं proof करते हैं हम लोग कैसे करेंगे तीसरा question क्या proof करना जड़ा देखते हैं तीसरा वहला जो third question है वो क्या है पहले देख लेजे 10 theta बटा one minus cot theta plus cot theta बटा one minus ten theta बराबर one plus z theta into cos theta यह हमें क्या करना proof करना है तीक है यह हमें sorry proof करना आप कहा से चलो भई LHS से चलो तो LHS में क्या है LHS में है 10 theta one minus cot theta plus cot theta बटा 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 1 minus 10 theta तीक है आप करो क्या भई यहां पर हम लोग जानते हैं न एक फार्मूला कि 10 कैसे निकलता भई 10 कैसे निकलता जब हम लोगोंने साइन ठेटा बटा cos theta करते हैं तो 10 theta निकलता है तो इसलिए हम लोग 10 theta के जगा पर क्या रख दिया साइन ठेटा बटा cos theta और बटा में 1 को 1 by 1 लिख सकते हैं न इसको और minus इस cot को क्या लिख सकते हैं cos theta बटा sin theta फिर बिच में क्या है plus बिच में क्या है plus है फिर उपर cot है वही तो उपर cot है तो इस बार हम लोग cot theta का फार्मुला सिखे हैं कि ये उल्टा हो जाता है cos theta उपर और sin theta नीचे तब हम इसको क्या बूलता है cot theta 1 को 1 by 1 minus इस 10 को sin theta cos theta देखलो ये सब सबी फार्मुले पे तूट रहे हैं वही ठीक है टेंसन नहीं लेना है फार्मुला होता है उपर जो sin theta cos theta है इसको हम लोग अभी वैसे ही छोड़ रहे है आप पहले नीचे वाला का lcum ले लो नीचे वाला का lcum क्या होगा तो 1 और sin theta का lcum sin theta 1 से कितनी बार में कट रहे है sin theta बार में बिच में क्या है minus sin theta sin theta कितनी बार में एक बार में और एक को cos theta से गुना करेंगे तो cos theta plus ठीक है फिर क्या करेंगे plus और यहां पर आप देख पा रहे होंगे plus करने के बाद उपर क्या है cos theta बटा sin theta और पूरा का बटा में क्या है तो lcum ले लो इस बार वही cos theta क्या ले लेंगे cos theta तो यहां 1 से cos theta बार में कटेगा तो cos theta minus cos से cos कटेगा sin theta हम लोग जानते हैं ना दोस्त कि यह जो नीचे वाला है यह सबसे उपर हो जाता है और उपर का जो नीचे वाला होता है वो नीचे आ जाता है तो हम लोग क्या बनेगा नीचे वाला sin theta उपर जाएगा तो इस sin theta के साथ multiple होकर sin square theta बना देगा ठीक है और cos theta जब नीचे आएगा तो क्या बना देगा sin theta minus cos theta समझा रहे फिर plus नीचे वाला cos theta उपर जाएगा तो cos theta cos theta क्या बना देगा भई cos square theta और यह sin जब नीचे आएगा तो यह बना देगा sin theta bracket में cos theta minus sin theta ठीक है चलो भई आगे हम लोग देखते है अब यहाँ पर हम लोग एक और चीज कर सकते है पता है हो क्या कौन सा चीज है इसको लिख दो भई sin square theta बड़्टा cos theta cos theta ठीक है यह cos theta और bracket में sin theta minus cos theta यह वही कब ही रख देगे लेकिन यहाँ पर दोस्तो ना यहाँ के बाद से आप minus को common कर लेजे यहाँ पर plus है ना सवाल में आप minus कर लो minus करने से फायदा मिल गया आपको क्या फायदा कि sin theta तो वही sin theta ही रहा ठीक है लेकिन यहाँ पर cos theta minus sin theta था था ना तो जैसे ही minus को common करते हैं तो यह बदल जाता है दोस्तों जैसे यहाँ पर plus था अब यहाँ पर हम क्या निकाले हैं minus तो minus common करेंगे तो यह sin theta पहले हो जाएगा और minus में cos theta बाद में हो जाएगा यानि कि sin theta minus cos theta समझना रहा है यहाँ पर क्या था भी फिलाल फिलाल था cos theta minus sin theta तो जब हम यहाँ पर plus के बज़ाए अगर minus किये तो यहाँ पर क्या हो जाता है उल्टा हो जाता है change हो जाता है sin theta minus cos theta तब आपको लग रहोगा कि सर ऐसा क्यों किया तो इसलिए किये दोस्तों क्योंकि दोनों का अगर हम LCM लेते हैं LCM लेते हैं तो sin theta minus cos theta और sin theta minus cos theta दोनों में common हो जाएगा और यहाँ पर cos theta है यहाँ पर sin theta है तो चलो अब हम लोग देख लेते हैं आगे हम लोग क्या करने वाले हैं तो आगे हम लोग LCM लेने वाले हैं LCM क्या लेंगे sin theta minus cos theta into में भी sin theta into cos theta ठीक है sin theta cos theta और sin theta minus cos theta दिखाते हैं क्यों क्योंकि देख लो यहाँ पर sin theta minus cos theta तो दोनों जगा आ रहे हैं तो दोनों जगा का मतलब एक जगा common और यहाँ पे cos theta यहाँ पे sin theta तो sin theta cos theta का LCM sin theta into cos theta होगा ठीक है चले अब पहले वाले term को देखिए तो पहले वाले term के निचे sin theta minus cos theta है और cos theta है क्या बच रहा है भाग देकर सिर्फ sin theta और उपर है sin square तो उसके साथ गुना करेंगे तो sin q theta बीच में minus ठीक है बीच में minus फिर क्या होगा फिर क्या होगा तो बाद वाला को देखिएंगे तो sin theta minus cos theta है लेकिन इस बढ़ sin theta भी है साथ में तो यह कटेगा यह कटेगा तो क्या बचेगा सरफ cos theta और cos theta को cos square के साथ गुना किजे क्या बनेगा cos q theta क्या बनेगा cos q theta ठीक है अब यहाँ पर आप देख पा रहोंगे कि आपको कुछ दिखरा होगा कुछ इस तरीके से कि ए हम लोगों को बन रहा है aq-bq ठीक है aq-bq तो aq-bq का फार्मुला आपको पता होना चाहिए कि aq-bq का फार्मुला क्या होता है ठीक है अगर aq-bq का फार्मुला अगर आपको आ रहा हो तो आप यहाँ पर तोड़ सकते हैं क्यों वही क्योंकि देख लो इस sine cube theta को हम लोग लिख सकते हैं sine theta का cube minus cos theta का cube but sine theta sorry sine theta minus cos theta और यह sine है into sine theta into cos theta निचे का निचे रहेगा अब देख लो यहाँ पर फार्मुला कौन से चलेगा तो यहाँ पर चलने वाला है हम लोगों को वो यह कि aq-bq aq-bq अब aq-bq का फार्मुला ठीक है अब aq-bq का फार्मुला अगर याद होगा तो हम लोग आराम से बना सकते हैं तो चले देख लेते हैं सबसे पहले फार्मुला कि aq-bq का फार्मुला क्या होता है फार्मुला यहाँ पर लिख देते हैं aq-bq का फार्मुला होता है a-b a²-ab प्लस b² यह फार्मुला होता है ठीक है तो देख लो वहीं यहाँ पर a कौन सा है तो a है साइन क्यों तो a-b तो यहाँ हो जाएगा साइन ठीका मायनस क्वास ठीका फिर बरेकरte a² यानिकी साइन असकॉार ठीका माइनस a, b तो a के जगपे साइन ठीका बीके जगपे कॉस जटा तो माइनस उआन ठीका इन्टू कॉस आड़ा प्लस b² b² का मतलब प्लस उसक्वार ठीका divide by sin theta minus cos theta into sin theta into cos theta यह minus वाला bracket खतम हो गया अब उपर क्या बच रहा है sin square theta minus में है sin theta into cos theta दोस्तों करना क्या है अब simple सी बात को समझो करेंगे क्या तो यहां एकदम बिल्कुल हम लोगों को static काम करना है वो यह कि अब जो चीज़ें बच रहा है उसको हम लोग note down करता है शारी एक फार्मॉला यह में mistake हो है प्लस यह भी होता है ना प्लस यह भी तो यहां पर प्लस देंगे ठीक है अब इसको हम लोग यहां पर बच किया रहा है तो sin square और cos square theta को एक साथ भी तो कर सकते है sin square theta प्लस cos square theta प्लस sin theta into cos theta उपर हो गया और नीचे क्या बच रहा है सरिफ तो sin theta into cos theta बच रहा है अब हम जानते हैं कि sin square theta प्लस cos square theta का value होता है 1 ठीक है तो 1 लिख दिया प्लस sin theta into cos theta यह उपर हो गया और नीचे कितना तो sin theta into cos theta एक mathematics का rule है दोस्तों कि अगर उपर plus और minus में रहे यानि कि uns में plus और minus में रहे और हर में अकेला कोई रहे तो उसको हम लोग बारी-बारी से तोड़ सकते हैं यानि 1 के नीचे आ जाएगा sin theta into cos theta और plus sin theta into cos theta के नीचे भी आ जाएगा sin theta into cos theta यानि कि अगर ऐसा रहता है तो हम लोग बारी बारी से तोड़ देते हैं, तीक है, अब ऐसा करने से ये पूरा कटके 1 हो गया, और यहां पे दो तरह का इसको कटेगराइज कर सकते हैं, 1 बटा sin theta into 1 बटा cos theta plus 1, अब 1 को तो हम पहले लिख सकते हैं, तो 1 को पहले लिख दिया, अब 1 by sin क्या होता है वही, 1 by sin, cos theta, और into 1 by cos क्या होता है, से एक theta, तो यही हमें प्रूव करना था, प्रूव करो कि 1 plus cos theta into sec theta आना चाहिए, देख लो भाई, प्रूव किये हैं, जो करना 1 plus sec theta पहले है, बाद में cos theta, cos 1 है, तो इससे हम लोगों को कोई दिक, इससे हम लोगों को दिकत नहीं है, तो इस तरीके से हम लोग प्रूव करते हैं, आगे हम लोगों को RHS, तो दोस्तों अगला जो question है, चार नंबर जो question है, उसको आप खुद से try किजेगा, LHS को अलग से किजेगा, और RHS को अलग से किजेगा, उसमें, कुछ ऐसा question है, जिसमें LHS को अलग solution करना पढ़ता है, RHS को अलग करना पढ़ता है, फिर अगर द को आप solve किजेगा, formula लगाएकर, और RHS को, फिर देखिएगा कि क्या आता है, दोनों आता है बरावर या नहीं आता है, तो आज के लिए दुस्तों इतना है, फिर मिलते हैं, अगले class में तब तक के लिए धन्यवादी,